नमस्कार दोस्तों, तो चलिए आज की इस क्लास में हम लोग बात करेंगे ऐसे व्यक्ति के बारे में जिसे युद्धों के कारण कम जाना जाता है, लेकिन उसकी नीतियाँ रही हैं, जो उसकी विचारधारा रही है, उसके कारण लोग ज़्यादा उन्हें जानते हैं। उन्होंने देखा कि आपने देखा कि किस तरह से अहिंसा और बुद्ध धर्म को उन्होंने पूरी दुनिया में फैलाया हुआ है। तो आप समझ सकते हैं कि इनका जो राज था वो तो आपका केवल भारतीय उपमहाद्वीप में था, लेकिन विश्व के अनेक देशों में इन्होंने अपना धर्म और अपनी छाप को पहुंचाया, तो उसके कारण इन्हें कुछ ज़्यादा ही जाना जाता है, सम्राट अशोक। तो आज हम लोग विस्तार से इनके बारे में पढ़ने वाले हैं। और एक बात हमेशा याद रखिए कि कहा जाता है कि जो चंद्रगुप्त मौर्य को राजा बनाने में योगदान चाणक्य का था, वही योगदान राधागुप्त का अशोक को राजा बनाने में था। यह भी कहा जाता है कि जो राधागुप्त इनके प्रधानमंत्री थे वो चाणक्य के पोता थे। कौन थे? चाणक्य के पोता। अब चंद्रगुप्त मौर्य कौन है और चाणक्य कौन है, इनके बारे में हम लोग पूरा विस्तार से लेक्चर ले चुका हूँ, Biography कवर कर चुके हैं इनकी, तो आप जाकर देख सकते हैं Biography के नाम से इनकी प्लेलिस्ट सूची है, उसी में सभी लोगों की, फिर चाहे आपके प्रधानमंत्री हो की सीरीज हो, राष्ट्रपति हो या फिर और व्यक्ति हो, सभी के बारे में डली हुई है। तो आज हम लोग अशोक के बारे में बात करेंगे। आप जानते हैं कि अशोक की देन हमारे यहाँ राष्ट्रीय प्रतीक अशोक स्तंभ, झंडे का चक्र जो इन्हीं की देन है, अहिंसा, धर्मनिरपेक्षता, ये सभी इन्हीं की देन है। आप सोचिए कि कब की बात है, गांधी जी तो अभी 1917 के बाद आप देखते हैं 1915-16 के बाद में अहिंसा की नीति अपने देश में भारत में अपनाते हैं, समझ रहे हैं, चंपारण से 1917 में। लेकिन आप सोचिए कि 2000 साल पहले और साल पहले, हजारों साल पहले आप सोचिए अशोक नाम का कोई राजा हुआ, वो भी अहिंसा की नीति उसने अपनाई। समझ सकते हैं कि मतलब आज से ही हमारे यहाँ महान लोगों का जन्म नहीं हो रहा है, इससे पहले भी आप देखते हैं किस तरह से राजा हुए हैं महान। आप समझिए कि राजनीतिक रूप में ले लीजिए, अब चाणक्य को ले लीजिए, एक विद्वानी कह लीजिए, फिर चाहे अर्थशास्त्री कह दीजिए, समझ रहे हैं कि महान व्यक्ति भारत की जन्मभूमि पर हमेशा से ही आते रहे हैं। आदर्शवा-, आदर्शवादी बहुमुखी प्रतिभा संपन्न, मानव सभ्यता का अग्रदूत, प्राचीन भारतीय इतिहास का दीप्तिमान सितारा अशोक एक महान सम्राट था। सभी इतिहासकारों की दृष्टि से अशोक का शासनकाल स्वर्णिम काल कहलाता है। वैसे याद रखिए उस समय कैमरा तो होते नहीं थे कि उनकी फोटो लेकर रख ली जाए, इसलिए मतलब उन्हीं की जो भी किताबें रही हैं, फिर चाहे बौद्ध ग्रंथ हो, फिर चाहे आपका अशोक वदान हो, उन्हीं के आधार पर ये इनकी चित्रकारों ने इनकी चित्र उकेरा हुआ है। ठीक है, जैसे हमारे बारे में या आपके बारे में आने वाली हमारी पीढ़ी पढ़े और तो आपके व्यक्तित्व से पता चलेगा कि आप कितने महान थे, तो उसी हिसाब से उन आपका चित्र बनाया जा सकता है। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग आरंभिक जीवन के बारे में इनकी बात करते हैं।
इतिहास के सबसे शक्तिशाली और ताकतवर योद्धाओं में से एक सम्राट अशोक करीब आपका 304 ईसा पूर्व में सम, मौर्य साम्राज्य के संस्थापक चंद्रगुप्त मौर्य के पोते के रूप में बिहार के पाटलिपुत्र में जन्म होता है। इनके जन्म के की तारीख के बारे में कोई पुख्ता सबूत नहीं है। सम्राट अशोक मौर्य साम्राज्य के दूसरे शासक यानी कि बिंदुसार इनके बाप थे और माता की बात करें तो सुभदांगी इनकी माता थी। अशोक किसके पुत्र थे? बिंदुसार और सुभदांगी के। अशोक के पिता की लंका की परंपरा के मुताबिक करीब 16 पटरानियां थी। कितनी? 16 पटरानियां। 101 पुत्र थे इनके, यानी कि कह सकते हैं आपकी सौतेले और इनके भाई अशोक के 101 भाई थे टोटल, मतलब अशोक को मिलाकर। वहीं उनके 100 पुत्रों में से केवल अशोक, तिस्य और सुसीम का ही उल्लेख इतिहास के पन्नों में हमें देखने को मिलता है। सम्राट अशोक का पूरा नाम देवानाम प्रिय अशोक मौर्य, राजा प्रिय प्रियदर्शी देवताओं का प्रिय, यानी कि देवताओं का प्रिय देवाप्रिय हो गया। वे मौर्य साम्राज्य के तीसरा निर्णय और निर्भीक राजा माने जाते हैं। वही ऐसा माना जाता है कि सम्राट अशोक को एक कुशल और महान सम्राट बनाने में आचार्य चाणक्य का बहुत बड़ा, सॉरी यहाँ आचार्य चाणक्य नहीं, आचार्य राधागुप्त का बहुत बड़ा योगदान रहा है। आचार्य राधागुप्त ने उनके अंदर एक महान शासक के सारे गुण विकसित किए थे। चाणक्य की अगर हम लोग बात करें, यहाँ चाणक्य शब्द आ रहा है तो एक बात और आपको बता दूं कि कहा जाता है कि महात्मा बौद्ध एक बार भिक्षा मांगने एक गांव यानी कि राजगृह में जाते हैं। वहां देखता है एक बच्चा खड़ा रहता है और वो देखता है कि हर कोई उन्हें दान दे रहा है कुछ ना कुछ, तो बच्चा के पास कुछ देने के लिए नहीं होता है तो वो मट्टी दान दे देता है। तो जो महात्मा बौद्ध होते हैं उस समय भविष्यवाणी करते हैं कि मेरे मरने के 100 साल बाद पाटलिपुत्र में एक पाटलिपुत्र में एक मतलब आप समझ सकते हैं कि एक बच्चे का जन्म होगा जो महान सम्राट बनेगा, महान राजा बनेगा, ऐसा एक मतलब ऐसा कहा जाता है। और कहा जाता है, ये भी कहा जाता है कि जब अशोक का जन्म हुआ तो उनके पिता मतलब उनके उन्हें अपना बेटा मानने के लिए तैयार नहीं थे, मतलब इतने क्रूप थे, यानी कि वो इतने बदसूरत थे कि उन्हें अपना बेटा भी कहने में उन्हें शर्म आ रही है। और आप सोचिए कि इन्हें अशोक को कभी स्वीकार नहीं किया है जीते जी बिंदुसार ने अपना उत्तराधिकारी। समझ सकते हैं कितना संघर्ष करना पड़ा होगा, लेकिन अशोक ने कभी इसको अपने ऊपर नहीं लिया। ये सभी बातें आपको या तो बौद्ध ग्रंथों के अनुसार मिलती हैं या फिर अशोक वदान एक पुस्तक है इन्हीं के ऊपर उससे ली जाती है। ठीक है, आगे चलते हैं हम लोग। अगर सम्राट अशोक के बचपन की हम लोग बात करें तो राजवंश परिवार में पैदा हुए सम्राट अशोक बचपन से ही बेहद प्रतिभावान और तीव्र बुद्धि तीव्र बुद्धि के बालक थे। शुरू से ही उनके अंदर युद्ध और सैन्य कौशल के गुण दिखाई देने लगे थे। उनके इस गुण को निखारने के लिए उन्हें शाही प्रशिक्षण भी दिया गया। इसके साथ ही सम्राट अशोक तीरंदाजी में भी शुरू से ही कुशल थे, इसलिए वे एक उच्च श्रेणी के शिकारी भी कहलाते हैं। कौन? अशोक। भारतीय इतिहास के इस महान योद्धा के अंदर एक लकड़ी की एक छड़ी से एक शेर मारने की अद्भुत कल क्षमता भी थी। सम्राट अशोक एक जिंदा दिल शिकारी और साहसी योद्धा भी रहे हैं। उनके इस गुण के कारण ही उन्हें उस समय मौर्य साम्राज्य की अवंती में हो रहे दंगों को रोकने के लिए भेजा जाता है। इससे पहले आप देखते हैं कि पाटलिपुत्र में भी किस तरह से जो भी दंगे होते हैं उसे भी अशोक दबा देता है, और आप देखते हैं तक्षशिला में भी दंगे होते हैं, विद्रोह होता है, वहाँ भी अशोक को ही भेजा जाता है। यानी कि बचपन से ही अशोक में इतनी शक्ति थी, या उनकी नीतियों की बात कह लीजिए। अवंती भी जाते हैं तो वहाँ भी उन्हें इसी के लिए भेजा जाता है। सम्राट अशोक की विलक्षणता प्रतिभा की वजह से ही बेहद कम उम्र में ही अपने पिता के राजकाज को संभालने लगे थे। वे अपनी प्रजा का भी बेहद ख्याल रखते थे, इसी वजह से वे अपनी प्रजा के चहेते शासक भी बने। वहीं सम्राट अशोक विलक्षण प्रतिभा और अच्छे सैन्य गुणों की वजह से उनके पिता बिंदुसार भी उनकी बेहद प्रभावित थे, इसलिए उन्हें सम्राट अशोक को बेहद कम उम्र में ही मौर्य वंश की राजगद्दी सौंप दी। याद रखिए, मैं कह रहा हूँ ना कि कई ग्रंथ हैं ऐसे जिसमें इनसे कहा जाता है कि बिंदुसार के उनके संबंध बहुत अच्छे थे, लेकिन अशोक वदान जो पुस्तक लिखी गई है इसके अनुसार कहा जाता है कि बिंदुसार इन्हें बिल्कुल भी पसंद नहीं करते थे, हमेशा बिंदुसार इनके खिलाफ रहते थे। अगर इन्हें राजा बनाया है तो राधागुप्त ने बहुत मदद की है, समझ रहे हैं। लेकिन कई पुस्तकों में बिंदुसार और इनके संबंध अच्छे बताए जाते हैं, ठीक है। अब चलते हैं हम लोग अशोक, सम्राट अशोक का शासनकाल और विशाल मौर्य साम्राज्य का विस्तार। आप जानते हैं कि पहले आपने देखा है कि चंद्रगुप्त मौर्य ने विस्तार किया, उसके बाद बिंदुसार ने, लेकिन सबसे ज्यादा विस्तार देखने को मिला आपका किसके समय? अशोक के समय। जब अशोक के बड़े भाई सुसीम अवंती की राजधानी उज्जैन के प्रांतपाल थे, उसी दौरान अवंती में हो रहे विद्रोह में विद्रोह में भारतीय यूनानी मूल के लोगों के बीच दंगा बढ़ उठा, जिसको देखते हुए राजा बिंदुसार ने अपने पुत्र अशोक को इस विद्रोह को दबाने के लिए भेजा, जिसके बाद अशोक ने अपनी कुशल रणनीति अपनाते हुए इस विद्रोह को भी शांत कर दिया, जिससे प्रभावित होकर बिंदुसार ने सम्राट अशोक को मौर्य वंश का शासक नियुक्त कर दिया। अवंती में हो रहे विद्रोह को दबाने में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाने के बाद सम्राट अशोक को अवंती के प्रांत के वायसराय यानी कि राज्यपाल के रूप में भी नियुक्त की कर दिया। वहीं इस दौरान उनकी छवि का एक कुशल राजनीतिक योद्धा के रूप में भी उभरी अशोक की। इसके बाद करीब दो सौ बहत्तर ईसा पूर्व में सम्राट अशोक के पिता बिंदुसार की मौत हो जाती है। वहीं इसके बाद सम्राट अशोक के राजा बनाए जाने को लेकर सम्राट अशोक और उनके सौतेले भाइयों के बीच घमासान युद्ध हुआ। इसी दौरान सम्राट अशोक की शादी विदिशा के बेहद सुंदर राजकुमारी शाक्या कुमारी से हुई है। याद रखिए, यहाँ मैं बता रहा हूँ ना कि आपको अलग-अलग तरह के अलग-अलग प्रमाण मिलते हैं आपको, ठीक है। शाही के बाद, शादी के बाद दोनों को महेंद्र और संगमिता नाम की संतानें भी प्राप्त हुई। कुछ इतिहासकारों के मुताबिक दो सौ अड़सठ ईसा पूर्व के दौरान मौर्य वंश के सम्राट अशोक ने अपने मौर्य साम्राज्य का विस्तार करने के लिए करीब आठ सालों तक युद्ध लड़ा। इस दौरान न सिर्फ भारत के सभी उपमहाद्वीपों तक मौर्य साम्राज्य का विस्तार हुआ, बल्कि भारत और ईरान की सीमा के साथ अफगानिस्तान के हिंदू कुश में भी मौर्य साम्राज्य का सिक्का चलवाया। यानी कि इनका विस्तार यहाँ तक पहुंच गया अफगानिस्तान के हिंदू कुश तक। इसके अलावा अशोक ने दक्षिण में आपका मैसूर, कर्नाटक और कृष्ण गोदावरी की घाटी में भी कब्जा किया। उनके साम्राज्य की राजधानी पाटलिपुत्र, मगध, आज का जो मगध पाटलिपुत्र, और साथ ही उपराजधानी इनकी तक्षशिला और उज्जैन भी थी। इसी तरह सम्राट अशोक का शासन धीरे धीरे बढ़ता ही चला गया और उनका साम्राज्य उस समय तक सबसे बड़ा भारतीय साम्राज्य था। हालांकि सम्राट अशोक मौर्य साम्राज्य का विस्तार तमिलनाडु, श्रीलंका, केरल में करने में नाकामयाब रहे नाकामयाब रहे। लेकिन आप जानते हैं कि ये अपना विस्तार, साम्राज्य विस्तार भले ही ना पहुंचा पाए हों, लेकिन इन्होंने अपनी नीतियों के कारण, धार्मिकता के कारण, अपने व्यक्तित्व के कारण इन्होंने बौद्ध धर्म को तो श्रीलंका में आपने देखा है कि पहुंचाया, और बाकी देशों में भी आपने देखा है किस तरह से इन्होंने बौद्ध धर्म के बौद्ध धर्म को अपनाकर भी अपना व्यक्तित्व फैलाया। एक सबसे कहा जाता है कि कलिंग युद्ध इनकी ज़िंदगी को बदलने वाला युद्ध था। ये आपका तकरीबन दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में हुआ है। कब? दो सौ इकसठ बीसी में। भारतीय इतिहास के सबसे शक्तिशाली और ताकतवर योद्धा सम्राट अशोक ने अपने मौर्य साम्राज्य का विस्तार करने के लिए कलिंग, जो वर्तमान उड़ीसा में राज्य में है, राज्य पर आक्रमण कर दिया और इसके खिलाफ एक विध्वंसकारी युद्ध की घोषणा हुई।
इस भीषण युद्ध में करीब माना जाता है कि एक लाख लोगों की बेरहमी से हत्या की गई और मरने वालों में सबसे ज़्यादा संख्या सैनिकों की थी। इसके साथ ही इस युद्ध में करीब आपके डेढ़ लाख लोग बुरी तरह घायल हो गए। इस तरह सम्राट अशोक कलिंग पर अपना कब्जा जमाने वाले मौर्य वंश के सबसे पहले शासक तो बन गए, लेकिन इस युद्ध में हुए भारी रक्तपात ने उन्हें हिलाकर रख दिया। कहा जाता है कि जैसे जैसे मालूम चल रहा था कि अशोक की विजय हो रही, उसी उसी तरह अशोक बुरी तरह से टूटते जा रहे थे, क्योंकि इतनी भयानक घटना थी कि लाखों लोग मारे जा रहे थे, लाखों लोग अपंग बनाए जा रहे थे, लाखों लोगों को बंदी बनाया जा रहा था। आप सुनते हैं कि इसी के बाद अशोक ने आपका कलिंग युद्ध के बाद, याद रखिए इस कलिंग युद्ध का वर्णन आप अशोक के तेरहवें शिलालेख में देखने को मिलता है। और इसी के बाद उन्होंने शांति और अहिंसा की नीति भी अपनाई, धम्मकोश भी अपनाया अशोक ने कलिंग की युद्धों के बाद। याद रखिए कलिंग का, कलिंग जो राज्य था ये हाथियों के लिए बहुत प्रसिद्ध था। किसके? हाथियों के लिए। कलिंग युद्ध के बाद सम्राट अशोक का हृदय परिवर्तन एवं बौद्ध धर्म अपनाना। उसके बाद देखिए बौद्ध धर्म तो पहले से ही अशोक मतलब इसके पक्ष में थे, इसकी तरफ झुकाव था, लेकिन कलिंग युद्ध के बाद पूरी तरह से ये बौद्ध धर्म में अपना लिया इन्होंने। और बाकी धर्मों को इन्होंने, ऐसा नहीं है कि बाकी धर्मों को इन्होंने ना वो किया हो, लेकिन संरक्षण हर किसी को दिया है। एक सहिष्णु या कह सकते हैं आप लोग धर्म निरपेक्ष राजा थे कि इनके लिए सभी धर्म बराबर थे। इन्हें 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 ही तो कहा था कि आप अगर किसी के धर्म को नीचे दिखाते हैं तो वास्तव में आप अपने धर्म को ही हानि पहुंचा रहे होते हैं। कलिंग युद्ध के विध्वंसकारी युद्ध में कई सैनिक, महिलाएं, मासूम बच्चों की मौत एवं रोते बिलखते घर परिवार देखकर सम्राट अशोक का हृदय परिवर्तन हो गया। इसके बाद सम्राट अशोक ने सोचा कि यह सब लालच का दुष्परिणाम है। साथ ही उन्होंने अपने जीवन में फिर कभी युद्ध न लड़ने का संकल्प भी लिया। और कहा जाता है कि यही कारण उनका मतलब कलिंग के युद्ध जो उनके व्यक्तित्व में विचार में बदलाव आया, उसी के बाद उनकी यही कारण बना कि उनके मतलब मौर्य साम्राज्य के विघटन का, यानी कि समाप्त होने का। दो सौ तिरसठ ईसा पूर्व में मौर्य वंश के शासक अशोक ने धर्म परिवर्तन का मन बना लिया था। उन्होंने बौद्ध धर्म अपना लिया एवं ईमानदारी, सच्चाई, शांति के पक्ष पर पथ पर चलने की सीख ली। वे अहिंसा के पुजारी हो गए। दो सौ इकसठ ईसा के बाद इन्होंने पूरी तरह से, वैसे कहते हैं कि उससे पहले भी अशोक बौद्ध धर्म की ओर झुकाव हो रहा था, लेकिन दो सौ इकसठ ईसा ईसा पूर्व के बाद ये पूरी तरह से बदल चुके थे।
बौद्ध धर्म के अगर प्रचार के प्रचारक के रूप में और सम्राट अशोक के बारे में बात करें तो बौद्ध धर्म अपनाने के लिए के बाद सम्राट अशोक एक महान शासक और एक धर्म परायण योद्धा के रूप में भी सामने आए। इसके बाद उन्होंने अपने मौर्य साम्राज्य के सभी लोगों को अहिंसा का मार्ग अपनाने, भलाई कामों को करने की सलाह दी। उन्होंने खुद भी कई लोकहित के काम भी किए किए साथ ही उन्हें शिकार व पशु हत्या पूरी तरह से छोड़ दिया। यानी कि कह सकते हैं कि आप पहले ये बहुत मतलब एक तरह से आप निर्भीक, एक तरह से आप कह सकते हैं मतलब बहुत बुरे मतलब व्यक्तित्व इनका उभारा जाता है कि उससे पहले इन्होंने मतलब इतनी क्रूरता दिखाई, क्रूरता दिखाई, उसके बाद इन्होंने बौद्ध धर्म को अपनाने के बाद सब कुछ छोड़ दिया। ब्राह्मणों को खुलकर दान किया, कई गरीबों एवं असहायों की सेवा की। इसके साथ ही जरूरतमंदों के इलाज के लिए अस्पताल खोला एवं सड़कों का निर्माण भी करवाया इन्होंने। शिक्षा प्रसार को लेकर बीस हजार से भी ज़्यादा विश्वविद्यालयों की नींव भी अशोक ने रखी। इनके दान करने की बात की को कहा जाता है कि इन्हें पहले सोने की थाली में खाना दिया जाता था, लेकिन देखा गया कि ये सौ जो भी खाते थे उसे दान कर देते थे थाली को, फिर चांदी में, फिर आपने देखा तांबे में, इस तरह से बाद में आपने देखा कि मिट्टी के बर्तन में इन्हें खाना देने दिया जाने लगा। तो इन्होंने अपने राधागुप्त को बुलाकर कहा, मंत्री को, प्रधानमंत्री को, कि सोचिए एक राजा, मतलब आप सोचिए कि राजा, एक महान राजा उस समय का, किस मिट्टी की थाली में खाना खा रहा है। और कहा जाता है कि इस मिट्टी की थाली को और इसमें रखे एक आंवले के आंवले के मतलब आधे आंवले को इन्होंने कहा कि बौद्ध भिक्षुओं में यानी कि बाकी लोगों में बांट दीजिए, दान कर दीजिए। तो इससे यही संदेश गया कि एक महान राजा जिसके पास कोई कमी नहीं है, वो भी लेकर कुछ नहीं जा रहा है अंतिम टाइम, यानी कि वो भी खाली हाथ ही जा रहा है। हृदय परिवर्तन के बाद सम्राट अशोक ने सबले सबसे पहले पूर्व एशिया में बौद्ध धर्म का जोरों शोरों से प्रचार किया। इसके लिए उन्होंने कई धर्म या ग्रंथों का भी सहारा लिया। इस दौरान सम्राट अशोक ने दक्षिण एशिया, मध्य एशिया में भगवान बुद्ध के अवशेषों को सुरक्षित रखने के लिए करीब माना जाता है आपका चौरासी हजार स्तूपों का निर्माण भी कराया। वह ये इन्हीं स्तूपों से हमें अशोक के विस्तार के बारे में भी मालूम चलता है कि शासन का विस्तार कहाँ कहाँ तक है, और इन्हीं से मालूम चलता है कि अशोक किस तरह का राजा था, क्योंकि इन पर उन्होंने लिखवा दिया था, जनता के लिए संदेश लिखवाए गए, समझ रहे हैं, इन्हीं महास्तंभों के कारण, स्तंभों के कारण, जिनमें बनारसी बनारसी के पास जो स्थित सारनाथ और मध्य प्रदेश में सांची स्तूप काफ़ी मशहूर भी है।
सारनाथ आपका वाराणसी में है और सांची का स्तूप आप मध्य प्रदेश में सुनते हैं, जिसमें आज भी भगवान बुद्ध के अवशेष को देखा जा सकता है। अशोक के अनुसार बौद्ध धर्म सामाजिक और राजनीतिक एकता वाला धर्म था। बुद्ध के प्रचार करने हेतु उन्होंने अपने राज्य में जगह जगह पर भगवान गौतम बुद्ध की प्रतिमाएं स्थापित की और बौद्ध धर्म का विकास करते चले गए। बौद्ध धर्म को अशोक ने ही विश्व धर्म के रूप में मान्यता भी दिलाई। बता रहा हूँ ना कि इनके मतलब योद्धों के कारण इन्हें कम जाना जाता है, लेकिन इनके धर्म के कारण इन्हें मतलब विश्व भर में जाना जाता है। आज भी जानते हैं कई देशों में आप जानते हैं कि बौद्ध धर्म अभी भी बना हुआ है। बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए इन्होंने अपने पुत्र महेंद्र और पुत्री इनकी संगमिता तक को भिक्षु भिक्षुणियों के रूप में अशोक ने भारत के बाहर जैसे नेपाल, अफगानिस्तान, मिस्र, सीरिया, यूनान, श्रीलंका आदि में भेजा। वहीं बुद्ध धर्म के प्रचारक के रूप में सबसे ज़्यादा सफलता उनके बेटे महेंद्र को मिली। महेंद्र ने श्रीलंका के राजा तिस्स को बौद्ध धर्म के उपदेशों के बारे में बताया, जिससे प्रभावित होकर उन्होंने बौद्ध धर्म को अपना राजधर्म भी बना लिया था। आप भी देखते हैं कि आप आज भी बौद्ध धर्म श्रीलंका में आपको देखने को मिलता है। सार्वजनिक कल्याण के लिए उन्होंने जो कार्य किए वो इतिहास में भी अमर ही हो गए। नैतिकता, उदारता, भाईचारे को का संदेश देने वाले अशोक ने कई अनुपम भवनों, देश के कोनों कोनों में स्तंभों, शिलालेखों का निर्माण भी कराया, जिन पर बौद्ध धर्म के संदेश अंकित थे। अशोक चक्र और शेरों की त्रिमूर्ति महान अशोक की देन है। भारत का जो राष्ट्रीय चिन्ह अशोक है और शेरों की त्रिमूर्ति भी अशोक की महान की ही देन है। मैंने बताया ना आपको कि जो आपका राष्ट्रीय प्रतीक अशोक स्तंभ है और झंडे का जो चक्र है ये भी अशोक की ही देन है। अहिंसा को भी अब अशोक की ही देन कह सकते हैं। धर्मनिरपेक्षता जो आज हमारे संविधान में है और हमारा देश एक धर्मनिरपेक्ष देश है, ये भी अशोक की ही देन है। ये कृतियाँ अशोक निर्मित स्तंभों और स्तूपों पर अंकित है। सम्राट अशोक का अशोक चक्र, जिसे धर्म चक्र भी कहा जाता है, आज वह हमें भारतीय गणराज्य के तिरंगे में भी दिखाई देता है। त्रिमूर्ति सारनाथ वाराणसी के बौद्ध स्तूप के स्तंभों पर निर्मित शिला मूर्तियों की भी प्रतिकृति देखने को मिलती है। अगर हम लोग सम्राट अशोक का महान व्यक्तित्व की बात करें तो भारत के इतिहास में महान योद्धा योद्धा सम्राट अशोक ने अपने आस अपने आप को कुशल प्रशासक सिद्ध करते हुए बेहद कम समय में ही अपने राज्य में शांति स्थापित की। उनके शासनकाल में देश ने विज्ञान और तकनीक के साथ साथ चिकित्सा शास्त्र में काफ़ी तरक्की भी की। उसने धर्म पर इतना जोर दिया कि प्रजा ईमानदारी और सच्चाई के रास्ते पर चलने लगी। चोरों और लूटपुट लूटपाट की घटनाएं बिल्कुल ही बंद हो गई अशोक के समय। अशोक घोर मानवतावादी था। कैसे? घोर मानवतावादी। वह रात दिन जनता की भलाई के लिए काम किया करते थे।
उन्हें विशाल साम्राज्य के किसी भी हिस्से में होने वाली घटना की जानकारी रहती थी। धर्म के प्रति कितनी आस्था थी इसका अनुमान आप लोग इसी से लगा सकते हैं कि वह बिना एक हजार ब्राह्मणों को भोजन कराए स्वयं कुछ नहीं खाते थे। कलिंग युद्ध अशोक के जीवन का आखिरी युद्ध था, जिसने उनका जीवन ही बदल के रख दिया था। पहले आप सोचिए कुछ भी रहा हो, याद रखिए क्या है कि उस समय की आप सोचिए क्लियर लिखित प्रमाण तो है नहीं है, अब कुछ ही प्रमाण है उसके, जैसे बौद्ध धर्म का हो गया, बौद्ध ग्रंथ हो गए, फिर चाहे आपका जैन ग्रंथ हो, फिर चाहे अशोक वदान हो, इन्हीं से आप लोग अंदाज़ा लगा सकते हो। अलग अलग हिसाब से अलग अलग जानकारी दी जाती है। बौद्ध ग्रंथों के अनुसार अलग जानकारी दी गई है, उसके अनुसार अशोक वदान के अनुसार बिल्कुल अलग जानकारी दी गई है। समझ रहे हैं? अशोक वदान के अनुसार कहा गया है कि इनके पिताजी और इनकी कभी नहीं बनी। कहते हैं कि अशोक को कभी राजा ही स्वीकार नहीं किया बिंदुसार ने, अशोक के हमेशा खिलाफ रहते थे बिंदुसार। सम्राट अशोक के बारे में कुछ दिलचस्प व रोचक तथ्य भी हैं। अशोका के नाम, अशोक का अर्थ है कि दर्द रहित, चिंता मुक्त होता है। अपने आदेश पत्र में उन्हें प्रियदर्शी और दीवानम प्रिय कहा जाता है। ऐसा माना जाता है कि अशोक का, सम्राट अशोक का नाम अशोक के पेड़ से ही लिया गया है। आउटलाइन, आउटलाइन ऑफ हिस्ट्री, इस किताब में अशोका के बारे में यह लिखा कि इतिहास में अशोकों को, अशोका को हजारों नामों से जानते हैं, जहाँ जगह जगह पर उनकी वीरता के किस्से भी उल्लेखित हैं। उनकी गाथा पूरे इतिहास में प्रचलित है। वे एक सर्वप्रिय, न्यायप्रिय, दयालु, शक्तिशाली सम्राट थे। लोकहित के नजरिए से यदि देखा जाए तो सम्राट अशोक ने अपने समय में न केवल मानवों की, मानवों की यानी कि व्यक्तियों की चिंता, बल्कि उन्होंने जीव मात्र के लिए के भी कई सराहनीय काम किए। इसलिए सम्राट अशोक को अहिंसा, शांति, लोक कल्याणकारी नीतियों के लिए एक अतुलनीय और महान अशोक के रूप में जाना जाता है। आप जानते हैं कि उन्होंने पशुओं के लिए भी कई तरह के मतलब अस्पताल खोले हुए थे, चिकित्सालय खोले हुए थे। लेकिन कहा जाता है कि बौद्ध ग्रंथ के अनुसार कहते हैं कि अशोक ने निन्यानवे भाइयों की हत्या करके राजगद्दी प्राप्त की थी, लेकिन कई ग्रंथ इसे नहीं मानते हैं। समझ रहे हैं आप लोग? तो या तो लेकिन जो भी हुआ वो संघर्ष तो हुआ है गद्दी को लेकर, क्योंकि आप जानते हैं कि बिंदुसार की मौत हो जाती है दो सौ बहत्तर ईस्वी में और अशोक राजा बनता है दो सौ उनहत्तर बीसी में। तो ये आप सोचिए कि दो तीन साल का जो समय रहा बीच में खाली, इस समय में कुछ तो हुआ है, तभी तो आप सोचिए संघर्ष तो हुआ है राजा की गद्दी को लेकर।
सम्राट अशोक को एक निर्णय और साहसी राजा योद्धा माना जाता है। अपने शासनकाल के के समय में सम्राट अशोक अपने साम्राज्य को भारत के सभी उपमहाद्वीपों तक पहुंचाने के लिए लगातार आठ वर्षों तक युद्ध लड़ते रहे। इसके चलते सम्राट अशोक ने कृष्णा गोदावरी की घाटी दक्षिण में मैसूर में भी अपना कब्जा कर लिया, लेकिन वे तमिलनाडु, केरल और श्रीलंका तक शासन नहीं पहुंचा पाए। सम्राट अशोक की कई पत्नियां भी थीं। आप जानते हैं कि उस समय कई राजा एक से अधिक पत्नियां रखा करते थे, लेकिन सिर्फ महादेवी, महारानी देवी को उनकी पत्नी माना गया है। इन्हीं का उल्लेख देखने को मिलता है। कभी हार नहीं मानने वाले अशोक, सम्राट अशोक एक महान शासक होने के साथ साथ एक अच्छे दार्शनिक भी थे। भारतीय इतिहास के अद्वितीय शासक अशोक ने लोगों की शिक्षा के महत्व को समझा, इसका जमकर प्रचार प्रसार भी किया। आपको बता दें कि उन्होंने बीस से ज़्यादा विद्यालय भी स्थापित किए। मौर्य वंश में चालीस साल के सबसे सबसे लंबे समय तक शासन करने वाले सम्राट अशोक ही एकमात्र शासक थे। सम्राट अशोक भारतीय इतिहास के ऐसे योद्धा हैं जो अपने जीवन काल में कभी हार का सामना इन्हें नहीं करना पड़ा। सम्राट अशोक का अशोक चिन्ह आज के गौरवमयी भारत को दर्शाता है। सम्राट अशोक के द्वारा बौद्ध धर्म को पूरे विश्व में प्रचार प्रसार करने एवं भगवान बुद्ध के उपदेशों को लोगों तक पहुंचाने के लिए उन्होंने उन्हें बौद्ध धर्म के प्रचारक के रूप में भी आप लोग जानते हैं। सम्राट अशोक ने अपने सिद्धांतों को धम्म नाम दिया। क्या दिया? धम्म नाम दिया। यानी कि जो भी उन्होंने अपनी नीतियों में बदलाव किया, जो भी उन्होंने अपनाया, उसी को कह देते हैं धम्म। सम्राट अशोक जैसा महान शायद इतिहास में कोई दूसरा हो। वे आकाश में चमकने वाले सितारे की तरह, तारे की तरह थे, जो हमेशा चमकते रहे। भारतीय इतिहास में यह चमकता तारा सम्राट अशोक ही है। एक विजेता, दार्शनिक, प्रजापालक, शासक के रूप में उनका नाम हमेशा याद रहेगा। उन्होंने जो त्याग कार्य किया वैसा इतिहास में कोई भी दूसरा नहीं कर सका। सम्राट अशोक एक आदर्शवादी यानी कि आदर्श सम्राट थे। इतिहास में अगर हम देखें तो उनके जैसा निर्णय सम्राट ना तो कभी हुआ है और ना ही होगा। उनके रहते मौर्य साम्राज्य पर कभी कोई विपत्ति नहीं आई। लेकिन आप जानते हैं कि इनकी जो नीतियाँ थी, कहा जाता है उस वही कारण, जैसे ये आप सोचिए एक राजा के लिए युद्ध करना जरूरी रहता है, लेकिन जब आप सोचिए कि राजा युद्ध ही छोड़ दे करना, तो उसके बाद आप समझ सकते हैं कि राज्य की क्या स्थिति बन जाती है।
सम्राट अशोक की अगर मृत्यु की बात करें तो सम्राट अशोक ने करीब 40 साल तक शासन किया मौर्य वंश में और 232 ईसा पूर्व में के आसपास उनकी मौत हो जाती है। ऐसा माना जाता है कि सम्राट अशोक की मृत्यु के बाद मौर्य वंश का साम्राज्य करीब 50 वर्षों तक चला। कब? 50 वर्षों तक। विश्व इतिहास में अशोक महान एक अतुलनीय चरित्र है। उनके जैसा ऐतिहासिक पात्र अन्य दुर्लभ है, अन्य दुर्लभ है। भारतीय इतिहास के विकास मान तारे के रूप में सदैव जगमता जगमगाता रहेगा। मतलब याद रखिए कि अब जो भी रहा हो, इनके अगर साम्राज्य के पतन के बाद बात करें तो अंतिम एक मौर्य सम्राट हुआ था बेदत्त। इसकी हत्या इनके ही सैनिक मंत्री थे पुष्यमित्र शुंग ने कर दिया था। एक सौ आपका सतासी के करीब, ईसा के करीब है, एक सौ सतासी ईसा पूर्व के करीब की ये बात है। यहाँ से आप सोचिए कि शुंग वंश आ जाता है और मौर्य वंश खत्म हो जाता है। और साम्राज्य के पतन को आप सोचिए कि कई लोग अशोक को ही मतलब जिम्मेदार ठहराते हैं, ठीक है। और इनके बारे में अगर आपको और भी जानकारी लेनी है तो इनके बारे में हम लोगों ने इतिहास में विस्तार से बात की हुई है, उसमें जाकर आप लोग देख सकते हैं, ठीक है।